हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अपना नया चैप्टर स्टार्ट करते हैं आपकी Hindi व्याकरण का पार्ट छः समास। ओके, अब पता है आपको समास क्या होता है, चलिए हम पढ़ते हैं उसे। समास का अर्थ होता है संक्षेप या संयोग। संयोग, संयोग मीन्स संयोग तो एक से नहीं हो सकता है ना, इसलिए अर्थात दो या दो से अधिक शब्दों का मेल, दो या दो से अधिक शब्दों का मेल समास कहलाता है। जब दो या दो से अधिक शब्द मिलकर एक सार्थक शब्द बनाते हैं तो इस प्रक्रिया को समास कहते हैं। उदाहरण देखिए, राजा का महल, राजमहल। ओके, राजा के महल को क्या बोलते हैं हम? राजमहल। ओके, तो ये दो या दो से अधिक शब्द बने ना, शब्दों को हम राजा ये एक हुआ और ये महल, तो दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से बना राजमहल। ओके, नेक्स्ट देखिए, भाई और बहन, भाई बहन दो शब्द हुए ये। चार राहों का समूह, चौराहा। चौराहा बोलते हैं ना, जैसे रोड में कहीं चार रास्ता रहती हैं तो उसे हम चौराहा बोलते हैं, तो वही है चार राहों का समूह, चौराहा कहलाता है। अब देखिए नेक्स्ट, उपर्युक्त उदाहरणों में राजमहल, भाई बहन और चौराहा समास के उदाहरण हैं। दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से जो पद बनता है उसे समासिक शब्द या समस्त पद कहते हैं। समासिक पद में सदैव दो शब्द होते हैं, पहले शब्द को पूर्व पद और दूसरे शब्द को उत्तर पद कहते हैं। जैसे राजा का महल में राजा पूर्व पद हुआ और महल उत्तर पद हुआ, है ना। जब दो शब्द होंगे, समासिक शब्द में सदैव दो शब्द होते हैं, है ना। जैसे भाई बहन हो गया तो भाई क्या हो गया, ये पूर्व पद और बहन उत्तर पद, दो पद हुए तो पहला पूर्व पद और दूसरा उत्तर पद कहलाता है। ओके, अब देखिए समास विग्रह, विग्रह मीन्स होता है तोड़ना। ओके, समस्त पदों को तोड़ने अर्थात अलग-अलग करने को समास विग्रह कहा जाता है। जैसे गंगा जल, समस्त पद का समास विग्रह हुआ गंगा का जल। हम गंगा जल बोलते हैं तो गंगा का जल हम किसे कहते हैं? गंगा के जल को हम गंगा जल बोलते हैं, इसलिए उसका विग्रह किया हमने, तोड़ दिया उसको, तो गंगा का जल, तो ये का बीच में आया, ये विग्रह हुआ है ना, गंगा का जल, इसको हमने अलग-अलग किया। अब देखिए समास के भेद, मतलब समास कितने प्रकार के होते हैं, तो इसके छह प्रकार होते हैं। अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास और बहुव्रीहि समास। ओके, चलिए हम इन्हें पढ़ते हैं डिटेल से। पहला अव्ययी भाव समास, जिस समास का प्रथम पद पूर्व पद प्रधान जिस समास का प्रथम पद मीन्स पूर्व पद, जो पहला पद होता है ना, वह प्रधान तथा अव्यय हो, प्रधान तथा अव्यय हो, उसे अव्ययी भाव समास कहते हैं। उदाहरण देखिए, यथाशक्ति। यथाशक्ति में यथा क्या है, यह पूर्व पद है उसका, है ना, मतलब इसका समास समास विग्रह हम करेंगे तो यह शक्ति के अनुसार, यथाशक्ति में शक्ति के अनुसार, तो यथा क्या है, यह अव्यय है, पूर्व पद है उसका, प्रधान है। ओके, फिर वैसे ही प्रतिवर्ष, प्रतिवर्ष मीन्स हर वर्ष, तो ये प्रति क्या है, अव्यय है, प्रधान है। फिर है निडर, बिना डर के, निडर जो डरता नहीं है, बिना डर के, तो ये नी, नी शब्द जो आ रहा है वह है अव्यय है। ओके, फिर है भर पेट, भर पेट मतलब पेट भर के, है ना, भर पेट खाना खाओ बोलते हैं ना, तो मतलब पेट भर के, तो ये भर, भर क्या है, अव्यय। फिर है बेखटके, बेखटे, है ना, तो ये है बिना खटके के, बेखटके, है ना, तो ये बे अलग लग रहा है ना ये शब्द, बे मतलब बिना खटके के, है ना, तो बे ये क्या है, अव्यय है, पूर्व पद है। फिर है निसंदेह, मतलब बिना संदेह के। निह जो क्या है, ये हम जो विसर्ग यूज करते हैं, ये निह, इसको हम निह पढ़ते हैं। विसर्ग का उच्चारण हम हा के लिए करते हैं, है ना, हा, हा के उच्चारण के लिए हम विसर्ग का प्रयोग करते हैं। तो निह संदेह, है ना, बिना संदेह के, तो जो ये निह है वो क्या है, अव्यय है, प्रधान पद है उसका, पूर्व पद है। ओके, अव्ययी भाव समास के में इस प्रकार के हुए उदाहरण आते हैं, जैसे रातों रात, रात ही रात में, है ना, जैसे बोलते हैं ना रातों रात वह चला गया, मतलब रात ही रात में चला गया। गली गली, प्रत्येक गली, साफ साफ मतलब बिल्कुल साफ। ओके, तो ये हुआ पहला अव्ययी भाव समास। ओके, जिसमें प्रथम पद जो है वह प्रधान तथा अव्यय हो, है ना, बड़ा हो, मतलब उसे हम अव्ययी भाव समास कहते हैं। ओके स्टूडेंट्स, now your homework. आप समास किसे कहते हैं, उसकी परिभाषा और समास विग्रह किसे कहते हैं, ये भी आप अच्छे से लर्न करेंगे। Okay, bye bye, good day.